Hello everyone, welcome to Formula Fatafat series. मैं हूं Aastha from LearnoHub, the free learning platform, जहां पर आप पढ़ सकते हैं Physics, Chemistry, Maths, Biology और वो भी एकदम फ्री एट LearnoHub.com। सो फॉर्मूला फटाफट सीरीज में आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं या फिर रिवाइज करने वाले हैं अपने क्लास नाइन्थ के चैप्टर Work And Energy के सारे के सारे इंपॉर्टेंट फॉर्मूले। इससे पहले आप लोगों ने इस चैप्टर का वन शॉट वीडियो तो देख ही लिया होगा, साथ ही साथ NCERT सॉल्यूशंस वाला वीडियो भी देख ही लिया होगा। तो चलिए जल्दी से अपनी नोटबुक और पेन लेकर हो जाइए रेडी, और साथ ही साथ इस चैप्टर के जितने भी इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं हम साथ ही साथ रिवाइज करते हुए चलेंगे। तो आज सबसे पहले जो हम फॉर्मूले डिस्कस करेंगे वो है Work done से रिलेटेड। सबसे पहला फॉर्मूला इसमें है W equals to F into S। तो यहाँ पर ये क्वांटिटीज क्या क्या हैं, ये टर्म्स क्या क्या डिनोट कर रहे हैं, सबसे पहले हम लोग वो समझ लेते हैं। W से हम लोग शो कर रहे हैं Work done को, F के थ्रू हम लोग शो कर रहे हैं फोर्स को, ठीक है। S है डिस्प्लेसमेंट, तो क्या हुआ, किसी बॉडी पर हमने फोर्स अप्लाई किया और वो कुछ डिस्प्लेस हुई, तो जितना भी Work done वहां पर हुआ है वो हमको कैलकुलेट करने को आ सकता है एग्जाम में। मान लिया कि हमको दे दी फोर्स के लिए वैल्यू 2 न्यूटन और साथ ही साथ जो बॉडी डिस्प्लेस हुई है वो मान लिया 1 मीटर डिस्प्लेसमेंट उसका हुआ है। आपसे बोला गया कि W की वैल्यू कैलकुलेट कीजिए, तो आप F इंटू एस यानी कि 2 न्यूटन इंटू 1 मीटर का यूज करेंगे और यहाँ पर आपके पास में क्या होगा, आंसर होगा कितना, 2 न्यूटन मीटर। तो W के लिए जो हम लोग यूनिट्स यूज करेंगे वो न्यूटन मीटर या फिर जूल, दोनों में से कुछ भी आप लोग ले सकते हैं, ठीक है। तो अब देखिए, अब क्वेश्चन किस तरीके से और आ सकता है, तो सेम टू सेम यही फॉर्मूला रहेगा, W equals to F into S यानी कि फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। लेकिन अगर एग्जाम में आपके पास में आ गया कि रिटार्डिंग फोर्स है, अब रिटार्डिंग फोर्स क्या होता है, जब भी कोई ऑब्जेक्ट यूनिफॉर्म वेलोसिटी के साथ में एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूव कर रहा है तो उसकी ऑपोजिट डायरेक्शन में अगर फोर्स को अप्लाई किया जाए तो वो क्या होगा, रिटार्डिंग फोर्स होगा। तो सेम टू सेम फॉर्मूला रहेगा, बस यहाँ पर जो साइन है वो क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, यानी कि W equals to minus F into S हो जाएगा, माइनस फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा, ठीक है। तो फॉर्मूला सेम टू सेम है, वैल्यूज कुछ भी हो सकती हैं तो आप लोग पुट कर सकते हैं। देखिए अब इसी फॉर्मूले से अगर आपसे पूछा जाए कि यहाँ पर बताइए, अगर आपको क्वेश्चन में ऐसा कुछ आ जाए कि Work done आपको गिवन है, डिस्प्लेसमेंट आपको गिवन है और आपको बताना है फोर्स कितना वहां पर एक्ट किया या अप्लाई हुआ, तो आप लोग कैसे बता सकते हैं, आप लोग यूज कर सकते हैं इसी फॉर्मूले के through F equals to W यानी कि Work done अपॉन डिस्प्लेसमेंट यानी कि S, ठीक है। और वैसे ही अगर एग्जाम में आपके पास में आपको क्या क्या गिवन हो गया, आपके पास में फोर्स की वैल्यू गिवन हो गई, W यानी कि Work done की वैल्यू गिवन हो गई और आपसे पूछा डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ है, तो आप क्या बताएंगे, तब आप बता देंगे S equals to W upon F यानी कि फोर्स।
तो ये भी आपके पास में एक ही फॉर्मूले से तीन फॉर्मूले बन गए। किसी की भी न्यूमेरिकल वैल्यू आपको पता हो तो आप लोग इनकी जो अदर क्वांटिटीज हैं जिसके लिए आपसे पूछा जाएगा उसकी वैल्यू क्या कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, तो सेकंड वाला भी हो गया, फर्स्ट वाला भी हो गया, थर्ड वाला देख लेते हैं। अगर हम लोग कंसिडर करें कि एक ऑब्जेक्ट का मास m है और उसको रेज किया जा रहा है या फिर उठाया जा रहा है एक हाइट h तक फ्रॉम द ग्राउंड, तो वहां पर जो Work done हो जाएगा W इक्वल्स टू वो क्या हो जाएगा, F इंटू S, यानी कि mgh। ठीक है, तो सेम टू सेम जो फर्स्ट वाला फॉर्मूला था W equals to F into S, दूसरे वाले में हम किसकी बात कर रहे थे, रिटार्डिंग फोर्स की बात कर रहे थे, तो हमने नेगेटिव साइन ले लिया था। ठीक है, और तीसरे वाले में हम क्या बात कर रहे हैं कि अगर किसी बॉडी का या फिर ऑब्जेक्ट का मास हमको दिया गया है, ठीक है, मान लिया किसी बॉडी का मास हमको दिया गया है टेन किलोग्राम, जी की वैल्यू यानी कि एसेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, तो पहले ये टर्म्स क्या क्या हैं ये समझ में आ रहे हैं ना, W तो Work done ही है, F क्या है, फोर्स ही है, यहाँ पर हमने लिखा है, S क्या है, डिस्प्लेसमेंट ही है, और जो M है वो क्या है, मास ऑफ द बॉडी या फिर ऑब्जेक्ट है, G क्या है, ये है एसेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, और H क्या है, वो है हाइट ग्राउंड से उस ऑब्जेक्ट की। ठीक है, तो किसी बॉडी का मास m की वैल्यू हमको दे दी गई 10 किलोग्राम, h ग्राउंड से उसकी जो हाइट है वो हमको दे दी गई 2 मीटर्स, और g की value acceleration due to gravity वैसे तो हम 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर लेते हैं, लेकिन अगर एग्जाम्स में आपको गिवन हो इसकी वैल्यू 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर तो आप वही लीजिएगा। ठीक है, तो देखिए इस तरीके से हम लोग कैलकुलेट कर पाएंगे क्या Work done, W equals to क्या होता है, F इंटू एस यानी कि फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, और यहाँ पर हमारे पास में m की वैल्यू है, g की वैल्यू है, h की वैल्यू है, हम लोग कैलकुलेट कर पाएंगे m की वैल्यू कितनी है 10 किलोग्राम, g की वैल्यू हमको 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर दी है, h की वैल्यू कितनी है 2 मीटर्स है, तो ये कितना हो गया, ये तो हो गया 100 इंटू टू यानी कि ये हो गया 200 न्यूटन मीटर या फिर 200 जूल्स भी आप लोग बोल सकते हैं। तो अगर एग्जाम में आपके पास में Work done आपको पता हो, हाइट आपको पता हो उस ऑब्जेक्ट की फ्रॉम ग्राउंड, जी की वैल्यू आपके पास में है, तो आप लोग मास उस ऑब्जेक्ट का कैलकुलेट कर सकते हैं। या फिर अगर आपको मास पता हो, Work done पता हो, जी की वैल्यू आपके पास में है, तो आप हाइट उसकी ग्राउंड से कितनी है उस ऑब्जेक्ट की वो भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं अब हमारे नेक्स्ट जो फॉर्मूले हैं वो क्या-क्या हैं। सो, जो हमारे नेक्स्ट फॉर्मूले हैं वो भी एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि एनर्जी से रिलेटेड है। सो, किसी भी सिस्टम की टोटल एनर्जी क्या होती है, तो हम लोगों को मालूम है कि E इक्वल्स टू होता है Kinetic Energy, यानी कि जिसको हम किसके थ्रू डिनोट करते हैं, ई के के थ्रू, और Potential Energy का उसके साथ में सम हो जाएगा, यानी कि ई पी के थ्रू जिससे हम डिनोट करते हैं, तो ये क्या हो जाती है, total energy of the system हो जाती है। ठीक है, तो पहला फॉर्मूला जो हमारे पास में है Kinetic Energy, जिसको हम ई के के थ्रू डिनोट कर रहे हैं, वो इक्वल टू होती है हाफ एम वी स्क्वायर के। वी यहाँ पर क्या है, तो वी है जो भी यूनिफॉर्म वेलोसिटी है उस बॉडी की या फिर उस ऑब्जेक्ट की।
M क्या है, उस ऑब्जेक्ट का मास है। ई के के थ्रू तो हम लोग क्या डिनोट कर रहे हैं, Kinetic Energy को ही डिनोट कर रहे हैं। तो एग्जाम्स में आपके पास में क्वेश्चन कुछ इस तरीके से हो सकता है कि अगर आपको Kinetic Energy कैलकुलेट करनी है, आपको उस जो ऑब्जेक्ट है या फिर जो बॉडी है उसका मास आपको गिवन है, मान लिया 10 किलोग्राम, वेलोसिटी आपको गिवन है उसकी कितनी, मान लिया 1 मीटर पर सेकेंड, तो 1 का स्क्वायर कर लीजिए इंटू वन अपॉन टू। तो मैंने ये वन अपॉन टू यहाँ पर पीछे लिख दिया, आप यहाँ पर आगे भी लिख सकते हैं क्योंकि ये हाफ एम वी स्क्वायर था और यहाँ पर मुझसे छूट गया था, ठीक है। सो यहाँ पर टू फाइव हो गया टेन, तो ई के यानी कि Kinetic Energy वहां पर कितनी आ जाएगी, तो ये आ जाएगी आपके पास में 5 जूल, ठीक है। नेक्स्ट है Potential Energy, जिसको हम ई पी के थ्रू डिनोट कर रहे हैं और जो कि इक्वल टू किसके हो जाएगा, M into G into H के। तो एम तो आपको पता ही है क्या होता है, मास होगा उस बॉडी का या फिर उस ऑब्जेक्ट का। जी आपको पता है क्या होता है, ये होता है एसिलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, और एच यहाँ पर क्या हो जाएगा, हाइट हो जाएगी उस ऑब्जेक्ट की फ्रॉम द ग्राउंड. तो इसके लिए अगर आपके पास में कुछ क्वेश्चन इस तरीके से भी आ सकता है कि आप बताइए Potential Energy EP की वैल्यू, अगर आपके पास में किसी ऑब्जेक्ट का मास कुछ गिवन है, मान लिया 20 किलोग्राम गिवन है, साथ ही साथ आपको जी की वैल्यू पता है, मान लिया 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर गिवन है, वरना आप क्या लेंगे 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर लेंगे, इंटू हाइट उस ऑब्जेक्ट की कितनी है ग्राउंड से, तो मान लिया कुछ 2 मीटर्स है, ठीक है। तो यहाँ पर जो Potential Energy E P equals to हो जाएगी वो कितना हो जाएगा, टू टू ज़ा फोर, तो ये हो गया 400 जूल्स, ठीक है। या फिर एग्जाम्स में इन दोनों के लिए ही आपसे क्या पूछा जा सकता है, मान लिया आपको Kinetic Energy दे दी, आपको Potential Energy दे दी और आपसे टोटल एनर्जी पूछी, तो आप ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे E equals to E K plus E P. या फिर आपको वेलोसिटी दे दी ऑब्जेक्ट की, आपको मास ऑब्जेक्ट का दिया गया है और उसकी हाइट दी गई है बाद में, तो उससे आप क्या कैलकुलेट कर सकते हैं, आप Kinetic Energy कैलकुलेट कर सकते हैं, आप Potential Energy कैलकुलेट कर सकते हैं, उन दोनों का सम कर सकते हैं, तो total energy of the system आपके पास में आ जाएगी, ठीक है। या फिर कुछ और क्वांटिटीज भी आपसे पूछी जा सकते हैं, मान लिया Kinetic Energy आपको गिवन है, मास आपको गिवन है, तो आप लोग वेलोसिटी कैलकुलेट कर सकते हैं। आपके पास में मास है, वेलोसिटी है, तो आप Kinetic Energy कैलकुलेट कर पा रहे हैं। आपके पास में Kinetic Energy है, वेलोसिटी की वैल्यू है, तो आप लोग मास कैलकुलेट कर सकते हैं उस ऑब्जेक्ट का। वैसे ही जो Potential Energy वाला फॉर्मूला है, अगर आपके पास में Potential Energy की वैल्यू है, यहाँ पर हाइट आपको पता है, जी की वैल्यू आपके पास में, तो आप mass of the object calculate कर सकते हैं। आपके पास में Potential Energy के लिए न्यूमेरिकल वैल्यू है, मास आपके पास में है, जी आपके पास में है, तो आप हाइट यानी कि एच की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। एक लास्ट इसमें जो है वो है law of conservation of energy, यानी कि जो एनर्जी है वो क्या रहेगी किसी भी सिस्टम के लिए, वो कंजर्व रहेगी हमेशा, यानी कि जो उसकी Kinetic Energy और Potential Energy का सम होगा वो क्या होना चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए। या फिर अगर आपको दे दिया कि एक टाइम पर जो कोई भी ऑब्जेक्ट है उसका मास कुछ गिवन है, उसकी वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटी कुछ गिवन है और कुछ टाइम के बाद जो उसकी वेलोसिटी है वो बदल गई है, उसकी हाइट ग्राउंड से अलग हो गई है, तो वो दोनों जो होंगे वो क्या हो जाएंगे, इक्विवेलेंट हो जाएंगे, यानी कि पहले जो भी उसका Kinetic Energy और Potential Energy का सम था वो बाद वाली Kinetic Energy और Potential Energy के सम के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, तो ये भी हम लोगों को ध्यान में रखना है। अब चल के देखेंगे हम अपना नेक्स्ट फॉर्मूला। सो हमारा नेक्स्ट फॉर्मूला है बहुत ही इंपॉर्टेंट, जो कि है पावर का। पावर इक्वल्स टू होता है Work done अपॉन टाइम। तो ये हो गया हमारा फॉर्मूला। यहाँ पर जो जो भी टर्म्स है उनको सबसे पहले हम जान लेते हैं। देखिए P से हम लोग क्या डिनोट कर रहे हैं, पावर को डिनोट कर रहे हैं। W हमको पता ही है, Work done की हम लोग बात कर रहे हैं, और T हमको पता ही है टाइम। ठीक है, तो इसी फॉर्मूले के थ्रू हम दो और फॉर्मूले बना सकते हैं। कैसे, तो देखिए अगर एग्जाम्स में आपके पास में फोर्स है, डिस्प्लेसमेंट है, टाइम है और आपको कैलकुलेट करना है पावर, तो घबराना नहीं है, क्योंकि हमारे पास में क्या फॉर्मूला होता है Work done के लिए, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। तो W की जगह पर हमने इसको पुट कर दिया अपॉन टाइम यानी कि T। तो एक फॉर्मूला ये हो गया। दूसरा हम क्या बना सकते हैं, तो दूसरा हम बना सकते हैं P इक्वल्स टू, अब यहाँ पर फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट की जगह पर अगर कोई भी जो ऑब्जेक्ट है उसकी ग्राउंड से कुछ हाइट हमको दी गई है तो हम लोग क्या बना सकते हैं, ये हो जाएगा M G H upon T. तो यहाँ पर बन गए हमारे पास में पावर के लिए तीन फॉर्मूले। ठीक है, अब हम किसी भी एक फॉर्मूले का यूज करते हैं और एग्जाम्पल लेकर देखते हैं। मान लिया हमको एक चीज कुछ गिवन है कि कोई ऑब्जेक्ट है जिसका मास है 40 किलोग्राम, जी की वैल्यू हमसे क्वेश्चन में बोला गया है कि आप ले लीजिए 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ठीक है, और उस ऑब्जेक्ट की जो हाइट है वो ग्राउंड से मान लिया 5 मीटर्स है। ठीक है, तो हमको पावर यहाँ पर कैलकुलेट करनी है। P इक्वल्स टू हम लोग कैसे कैलकुलेट करेंगे, M into G into H upon T भी हमको यहाँ पर कुछ दिया गया है, मान लिया 2 सेकेंड्स या फिर 5 सेकेंड्स मान लेते हैं, 5 सेकेंड्स गिवन है तो 5 यहाँ पर लिख लिया, तो 5 से 5 कैंसिल हो गया, यहाँ पर पावर कितनी आ जाएगी, 400 वॉट आ जाएगी उस ऑब्जेक्ट के लिए। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर हमको कुछ और चीजें ध्यान में रखनी है, जैसे कि जो पावर है उसकी यूनिट क्या होगी, तो इसकी यूनिट होगी वॉट. ठीक है, तो यहाँ पर हमने इससे डिनोट किया भी है इसको, तो यूनिट ध्यान में रखनी है। और 1 वॉट इक्वल्स टू क्या होता है, 1 जूल पर सेकेंड होता है। तो 1 किलो वॉट इक्वल्स टू होता है 1000 वॉट्स, ये हमको पता है, जिसको सिंबल में हम ऐसे लिख सकते हैं 1 kilo watt equals to 1000 watt. ठीक है, तो इसका ये मतलब है कि 1 किलो वॉट इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, 1000 जूल पर सेकेंड हो जाएगा। तो इसको हमने क्या करना है, ध्यान में रखना है। चलिए अब चलकर देखते हैं अपना नेक्स्ट फॉर्मूला। सो इस चैप्टर में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज जो आपको ध्यान में रखनी है वो है Commercial Unit of Energy. So commercial purposes के लिए हम एनर्जी की एक बड़ी यूनिट का यूज करते हैं जो कि है किलोवाट आवर। तो 1 किलोवाट आवर इक्वल्स टू होता है 3.6 इंटू टेन रेज़ टू पावर 6 जूल्स। तो ये हमको ध्यान में रखना है। कभी कभार क्वेश्चन में क्या हो सकता है कि यूनिट के कन्वर्जन के लिए आ सकता है। जैसे कि अगर एक एग्जांपल लें, आपके पास में क्वेश्चन आ सकता है कि 2 किलोवाट आवर को कन्वर्ट कीजिए आप जूल्स में, तो आप क्या करेंगे, 2 को मल्टीप्लाई कर देंगे किसके साथ में, 3.6 इंटू टेन रेज़ टू पावर 6 जूल्स के साथ में, तो आपके पास में जूल में इसकी यूनिट आ जाएगी। तो मल्टीप्लाई कर लीजिए, टू सिक्स ट्वेल्व, टू थ्री सिक्स और ये हो गया सेवन, तो seven point two into ten raise to power six joules, कुछ इस तरीके से। तो कुछ भी यहाँ पर आ सकता है, मान लिया 3 आ जाए, 4 आ जाए, तो इतना किलोवाट आवर को आप कन्वर्ट करना चाहेंगे अगर जूल में, तो उससे मल्टीप्लाई कर देंगे किसको, three point six into ten raise to power सिक्स को। तो ये तो हो गया एक बात जो हमको ध्यान में रखनी है। इसके लिए क्वेश्चन है बहुत ही ईजी सा, जिसमें हम यूज करने वाले हैं P equals to W upon T, जो इससे पहले हमने फॉर्मूला डिस्कस किया था। तो देखिए, a geyser used 100 watt for 10 hour per day, calculate the units of energy consumed in one day by the geyser. तो यहाँ पर total energy equals to total work done के ही है, ठीक है। सो P equals to क्या होता है फॉर्मूला हमारे पास में, W upon T, यानी कि total work done upon time. यहाँ पर हमको ये एनर्जी कैलकुलेट करनी है, यानी कि टोटल work done कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पर हमारे पास में फॉर्मूला क्या बन जाएगा, W equals to power into time, यानी कि P into T, ये इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर पावर हमको दी गई है कितनी, तो पहले तो यहाँ पर साइड में लिख लेते हैं इसको। P हमको दिया गया है, P की वैल्यू 100 वॉट, तो इसको किलो वॉट में कन्वर्ट करेंगे तो किससे डिवाइड कर देंगे, 1000 से डिवाइड कर देंगे। हमने यहाँ पर डिवाइड कर दिया, 0 0 0 0 कैंसिल हो गया, आपके पास में आ गया 0.1 किलो वॉट। यहाँ पे टाइम आपको गिवन है टी इक्वल्स टू कितना, 10 आवर्स। अब इस वाले फॉर्मूले में पुट कर दीजिए वैल्यू, तो आपके पास में क्या आ जाएगा, W equals to 0.1 kilo watt into time कितना है, 10 आवर्स। तो ये आपके पास में आ गया 1 किलो वॉट आवर, या फिर यूनिट्स में आपको लिखना है तो आप इसको क्या लिख सकते हैं, 1 यूनिट भी लिख सकते हैं। तो इस टाइप के कुछ क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में आ सकते हैं जिनके लिए आप ढेर सारी प्रैक्टिस कर सकते हैं और इन फॉर्मूले का जितने भी हमने आज डिस्कस किए, रिवाइज किए, उनका यूज कर सकते हैं। सो, अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट डिस्कशन में जिसमें हम रिवाइज करेंगे कुछ और चैप्टर्स के बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूले। तब तक आप पढ़ाई करते रहिए, रिविजन करते रहिए, खूब सारी प्रैक्टिस करते रहिए और हमारे साथ बने रहिए, क्योंकि ये तो आप जानते ही हैं कि LearnoHub फ्री है पर बेस्ट है।